हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ श्रुतिका, CookWithShrutika में आपका स्वागत है। आज हम बनाने वाले हैं एक मज़ेदार रेसिपी Maggi potli. ये जो पोटली है इसके अंदर हमने Maggi का Stuffing भरा है और इसका जो बाहर का कवर है वो हमने ज्वारी के आटे से बनाया है, तो इसलिए ये healthy तो है और साथ में tasty भी है। या आपके घर पे अगर कोई party हो, कोई फंक्शन हो, उसके लिए आप ये रेसिपी बनाकर सबको खिला सकते हैं, बहुत tasty लगती है। तो चलिए इसकी रेसिपी देखते हैं जल्दी से। तो एक बर्तन में हम लेंगे आधा कप Maida और आधा कप ज्वारी का आटा, और हमने दो tbsp ghee को गरम कर लिया है और उसको हम इसमें डाल देंगे। स्वादानुसार नमक डालेंगे और थोड़ा सा डालेंगे Oregano, और इसको चम्मच से हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे पहले, क्योंकि ये घी गरम है। और फिर उंगलियों से हमें इसको अच्छे से मिक्स करना है ताकि घी पूरे आटे में अच्छे से मिक्स हो जाए। और इसका जो ये टेक्सचर है इस तरह से होना चाहिए, रेत की तरह। और फिर बाद में हम इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के इसका आटा भून लेंगे। हमें आटा नरम आटा भूनना है, ज़्यादा सख्त आटा नहीं भूनना है। तो ये आटा हमने भून लिया है और अभी हम इसको रख देंगे ढक कर जब तक कि हम Maggi का Stuffing बनाते हैं। तो Maggi का Stuffing यानी हमें Maggi बनानी है जैसे हम हमेशा बनाते हैं। तो मैंने पैन में एक कप से थोड़ा कम पानी लिया है और उसमें हमने डाला है ये Maggi का टेस्ट मेकर। और फिर इसमें डालेंगे हम नूडल्स। तो ये नूडल्स को मैंने थोड़ा तोड़ लिया है क्योंकि हमें Stuffing भरना है, तो ज़्यादा बड़े नूडल्स होंगे तो हम अच्छे से फील नहीं कर पाएंगे। और इसमें डालेंगे सब्जियां। तो मैंने डाला है शिमला मिर्च, प्याज और हम डालेंगे थोड़ा सा Oregano और इसको अभी हम पकने देंगे। और अभी ये Maggi बन चुकी है, इसको एक बोल में मैंने निकाल लिया है। इसको हम थोड़ा ठंडा होने देंगे और फिर इसकी, अ, पोटलियाँ बनाने को स्टार्ट करेंगे। तो ये जो आटा मैंने बुना, अ, बुना था उसका मैंने, अ, गोला, गोले बनाकर ले लिए हैं और इसको अभी हम रोटी बेल लेंगे। तो ये रोटी हमें ज़्यादा पतली या मोटी नहीं बेलनी है, नॉर्मल मीडियम, अ, थिकनेस की होनी चाहिए। और इसमें अभी हम ये Maggi का Stuffing डाल देंगे और डालेंगे थोड़ा सा चीज़। मैंने मोज़रेला चीज़ यूज़ किया है। अभी हम इसकी पोटली बनाएंगे तो सारी तरफ से हमें इसको ऐसी तरह ऊपर की तरफ लेके आना है और प्लेट्स बनाते जाना है। और हम इसको इस तरह से देखिए थोड़ा सा प्रेस करेंगे बीच में और थोड़ा ऐसे घुमा लेंगे ताकि ये पोटली का शेप आ जाए इसको। और फिर हल्का सा ऊपर से ऐसे थोड़ा सा सेपरेट आउट कर लेंगे। तो ये पोटली बन गई है। सारी पोटलियाँ मैंने ऐसी बना ली है और अभी हम इसको करेंगे डीप फ्राई।
एक चीज़ का आपको इसमें ध्यान रखना है कि जो तेल है वो अच्छे से गर्म होना चाहिए और इनको हमें डीप फ्राई करना है मीडियम हीट पे जब तक कि ये गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाते। तो ये देखिए, ये अच्छा इनको बहुत ही बढ़िया सुनहरा कलर आया है। तो पोटलियाँ हमारी तलकर तैयार हो चुकी है। तो ये रेसिपी आप बनाइए फंक्शन में या कोई party में और अपने मेहमानों को खिलाइए। ये बहुत ही tasty बनती है और ये बहुत डिफरेंट रेसिपी है। तो ये रेसिपी आपको कैसी लगी मुझे ज़रूर बताइए नीचे कमेंट सेक्शन में। मुझे आपके comments पढ़ने में बहुत ही मज़ा आता है। और ये वीडियो अगर अच्छा लगा होगा तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और ऐसी ही रेसिपीज़ अगर आपको जाननी हो तो CookwithShrutika को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पे क्लिक करके ऑल पे क्लिक कीजिए ताकि मैं जब भी कोई नया वीडियो अपलोड करूँ आपको तुरंत ही उसका नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो चलिए मिलते हैं अगले रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।
Bye bye.